परिक्षा के दौरान एक ऐसा सवाल पूछा गया जिससे समाज का एक खास तबका आक्रोशित हो उठा और होना भी चाहिए क्योंकि सवाहली कुछ ऐसा था बता दें की मामला जिले के परतिस्चित स्कूल डिवाइन ग्रेस पब्लिक स्कूल का है जहां अर्दवार्शिक परिक्षा चल रही है जिसमें हिंदी प्रशन पत्र में कक्षा 9 के परिक्षारतियों से एक सवाल पूछा गया जिसमें भारती मुसल्मान को आतंगवादी बता है मुस्लिम समुदाये ने डीम मौनिका रानी से शिकायत की और स्कूल के खिलाब कड़ी कारवाई की मांग की वहीं जमियत उलेमा हिंद के जिलाद्यक्ष मौलाना कारी जुबैर ने कहा कि ये भाईचारे को ठेस पहुचाने का बड़ा काम किया जा रहा है और इससे हम लोगों को तमाम मौनमानों को रहने और भी जो लोग है उनको सब बहुत सक्त तकलीफ हुई है इससे इसलिए हम ये मुतालबा करने के लिए हैं जिसके खिलाब सक्त से सक्त कारवाई हो और स्कूल के खिलाब बढ़ाई जाए वहीं मामला बढ़तादे की स्कूल परबंदन ने एक्शन लिया और जिस शिक्षिका ने हिंदी का ये प्रश्ट पत्र बनाया था उस शिक्षिका को बुला कर उनसे जवाब तलब किया साथ ही शिक्षिका को विद्याले से कारे मुक्त कर दिया गया है कलेक्टेट से एक अधिकारी का फोन आया कि इस पर आप परिक्षन करके कारवाई से आउगत कराएं मैंने ततकाल वहां के प्रधानाचार से संपर किया रात हो चुकी थी फोन नहीं उठा अगरे दिन मैंने फिर उनसे संपर किया तो उन्होंने बताया कि इसमें हम अपने अस और मैंने कल दोपार के बाद उस पूरी रिपोर्ट की एक हार्ड काफी कलेक्टेट को रिसीव करवा दिया हालाकि माना जा रहा है कि ये मानविय तुरूटी मात्र है विद्याले प्रबंदन किसी की भावना आहत नहीं करना चाहता था बहरहाल अर्धवारशिक्ट परिक्षा में नौवी के हिंदी के पेपर में तुरूटी और उसके विरोत के बाद विद्याले प्रबंदन ने पेपर निरस्त कर दिया है प्रबंदक छवी रायतानी ने बताया कि हिंदी के पेपर को दुबाला तीन अक्टूबर को करवाया जाएगा